Hello everyone, welcome to WiFi Study which are part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ओनली रिपीटेड जीके का एक और नया सेशन, और ये सेशन आपको काफ़ी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक भी ज़रूर कर दिया करें और अपने दोस्तों के साथ में भी ज़रूर शेयर कर दिया करें। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से टेलीग्राम है, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक वीडियो की पीडीएफ और अनअकैडमी की फ्री क्लासेस के लिंक मिल जाते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। प्लस सब्सक्रिप्शन अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको काफ़ी चीज़ों के बेनिफिट मिल जाते हैं, जैसे कि लाइव क्लासेस मिलेगी, पूरा स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलेगा, वीकली टेस्ट, अनलिमिटेड एक्सेस और भी सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं जब भी आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर, करते हैं किसी भी कैटेगरी में। दोस्तों अनअकैडमी की सभी कैटेगरीज में ये आपके बेनिफिट्स मिल जाते हैं। और कोड यूज करिएगा स्टडी टेन, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। अनअकैडमी अल्ट्रा कॉम्बैट आपका 24 अप्रैल को होने वाला है, तो इसमें एनरोल कर लेना स्टडी टेन कोड यूज करके। ये काफ़ी बेनिफिशियल है दोस्तों, इसमें एनरोल करना मत भूलिएगा। अभी महाअभ्यास बैच 6 अप्रैल से स्टार्ट हुआ है, सफलता बैच भी 6 अप्रैल से स्टार्ट हुआ है, इनमें भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं। और कोड यूज करिएगा दोस्तों स्टडी टेन, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में भी आप लोगों को स्टडी टेन कोड ही यूज करना है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट है priority in doubt solving, priority in live classes. और चलिए देखिए ये सारे टेस्ट जो हैं दोस्तों SSC कैटेगरी में फ्री ऑफ कॉस्ट है, इनको भी आप देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, ठोस आयोडीन का रंग होता है। देखिए अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको ये सेशन पसंद आए तो लाइक कर देना भाई ज़रूर से, और अपने दोस्तों के साथ में ग्रुप्स में ज़रूर शेयर करेगा। तो ठोस आयोडीन का रंग होता है दोस्तों जामुनी भूरे से आ, काला, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन थर्ड होने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब ब्राउज ब्राउज़र में निम्नलिखित में से किसका उपयोग लगातार देखी जाने वाली वेबसाइटों को सेव करने के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों फेवरेट का, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर आपका थर्ड हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, चलें अगला क्वेश्चन आता है आपका कि खजुराहो समूह के स्मारकों का यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, देखिए खजुराहो समूह स्मारक छतरपुर मध्य प्रदेश भारत में हिंदू मंदिरों का एक समूह है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों मध्य प्रदेश हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय गणराज्य में केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासनिक प्रमुख कौन होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट राइट आंसर हो जाएगा लेफ्टिनेंट गवर्नर, उपराज्यपाल इज द राइट आंसर. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यदि एक पदार्थ का पीएच मान सात से कम है तो इसे माना जाएगा, इसको क्या माना जाएगा दोस्तों ये बताना है। यदि एक पदार्थ का पीएच मान सात से कम है तो इसे माना जाएगा दोस्तों एसिडिक, यानी कि अम्ल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सात से सॉरी सात का एक पीएच तटस्थ है, जो सात से कम का पीएच मान होगा वो अम्लीय होगा और सात से बड़ा पीएच मान दोस्तों बेसिक होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय जन्मे शिवा अय्यादुरई किसके आविष्कारक के सम, आविष्कार से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ईमेल के आविष्कार से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। दोस्तों अधिकतम कोयले का उत्पादन करता है कौन सा राज्य, सॉरी कौन सा देश? तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, सबसे अधिक कोयले का जो प्रोडक्शन है वो चाइना का है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील दोस्तों आपकी वुलर झील है। कौन सी झील? वुलर झील हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, निपाह क्या है? देखिए निपाह है आपका अ टाइप ऑफ वायरस, एक प्रकार का वायरस है ये। तो ये आपका राइट आंसर सेकंड हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट है, एंड्रोमेडा एक खाली स्थान है। तो ये दोस्तों आकाशगंगा के निकट एक गैलेक्सी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन वन हो जाएगा। किस शताब्दी में गोवा में पुर्तगाली व्यापारी आए? तो दोस्तों गोवा में पुर्तगाली व्यापारी आए थे सिक्सटीन्थ शताब्दी में, यानी कि right answer is option third हो जाएगा। ठीक है, देखिए पुर्तगालियों ने 1510 में बीजापुर के आदिल शाह और उनके ओटोमन साम्राज्य से गोवा को जीत लिया था। चले अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, सी सिक्स एच सिक्स क्या है? तो ये दोस्तों क्या है आपका, हाँ देखिए बेंजीन एक कार्बनिक रासायनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र है ये। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बेंजीन। ठीक है, 2022 का राष्ट्रमंडल खेल में आयोजित किया जाएगा बर्मिंघम, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान को ग्लोबल टेलीकॉम सिटी के रूप में जाना जाता है?
तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका बेंगलोर। ठीक है भाई, Bangalore is the right answer. Next है पारादीप बंदरगाह उड़ीसा के किस जिले में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? जगत सिंहपुर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट है युगांडा की राजधानी और मुद्रा क्या है? देखिए युगांडा की राजधानी दोस्तों कंपाला शिलोंग है, यानी कि राइट आंसर इज फोर, ये आपका रखना है। भारतीय संघ के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी राजगोपालाचारी, यानी कि आपका सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा। दोस्तों धारोई बांध किस राज्य में स्थित है? देखिए भारत में उत्तरी गुजरात के धारोई, खेरालू और तालुका मेहसाणा जिले के पास साबरमती नदी पर धारोई बांध एक ग्रेविटेशनल बांध है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों आपका थर्ड हो जाएगा। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है बीजापुर में, यानी कि right answer is option second. देखिए किस पोर्ट को सभी पोर्ट का गहना कहा जाता है? तो किस पोर्ट को दोस्तों सभी पोर्ट का गहना कहा जाता है? तो विशाखापट्टनम इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। सारनाथ संग्रहालय भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का सबसे पुराना स्थल संग्रहालय है, यह किस शहर में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों वाराणसी हो जाएगा, यानी कि second is the right answer. Next है इंदिरा गोल्ड कप खेल से जुड़ा है, तो हॉकी खेल से जुड़ा है, तो राइट आंसर इज थर्ड, यहाँ पे ऑप्शन आपका थर्ड हो जाएगा। <clears throat> स्वतंत्र भारत के पहले कमांडर इन चीफ कौन थे? यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा थर्ड वाला, यानी कि option C is the right answer. Next है गोडी किस राज्य का लोक नृत्य है? दोस्तों ये लोक नृत्य है आपका छत्तीसगढ़ का, यानी कि right answer is option second. दोस्तों जैकवाड़ी बांध किस राज्य में स्थित है?
देखिए जयकवाड़ी बांध औरंगाबाद में स्थित है और जयकवाड़ी बांध दोस्तों गोदावरी नदी पर स्थित है, एक मिट्टी का बांध है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर महाराष्ट्र हो जाएगा, यानी कि महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं। और प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिए कर दीजिएगा भाई। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.